हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक क्वेश्चन सेट। उसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो CHSL का जो एग्जाम चल रहा है, जो एमटीएस का एग्जाम होने वाला है नेक्स्ट मंथ में, उसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। उसके साथ ही कुछ previous years के क्वेश्चन होंगे और जो अभी CHSL का पेपर चल रहा है उसका हम एनालिसिस करेंगे, मतलब कि जो एग्जाम में क्वेश्चन आ चुके हैं उनको भी देखेंगे कि उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं उनको देखेंगे जो आगे की शिफ्ट के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, एथलीट फुट किस रोगवाहक के कारण होने वाली बीमारी है? तो ऑप्शन ए है बैक्टीरिया, बी है प्रोटोजोआ, सी है फंगस और डी है वायरस। तो जो एथलीट फुट है वो किस रोगवाहक के कारण होने वाली बीमारी है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, जो कि है फंगी। तो एथलीट फुट फंगस के कारण होने वाली बीमारी है। एथलीट फुट विभिन्न कवक के कारण होता है। कौन कौन से कवक है? माइक्रोस्पोरम और ट्राइकोफाइटन, ये ये इसके कवक है, अन्य भी। तो देखते हैं एथलीट फुट जो है वो किसके कारण होता है, कौन है इसका रोगवाहक? वो है फंगी। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर साम्राज्य किस नदी के तट पर बसा था? तो जो विजयनगर साम्राज्य से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको रट लेना अच्छे से। तो ये किस नदी के तट पर बसा था? A Bhim, B Tungabhadra, C Krishna और डी कावेरी। तो ये किस नदी के तट पे बसा था विजयनगर साम्राज्य? तो इसका आंसर होगा बी, जो कि है तुंगभद्रा नदी। और इसकी स्थापना किसने की थी? हरिहर और बुक्का ने तुंगभद्रा के दक्षिणी तट पर विजयनगर की स्थापना की थी। किसने की थी? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। हरि और, और बुक्का, हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। कहाँ पे? तुंगभद्रा नदी के दक्षिण तट पर। और जो इम्पोर्टेंट है वो इन्होंने 1336 में विजयनगर की स्थापना की और हरिहर जो है इसका प्रथम कौन था? शासक था। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन है जो कि है किसी बुक से रिलेटेड है। बुक से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और तो देखते हैं हम, by many a happy accident नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो ये किनकी आत्मकथा है? A Ghulam Nabi Azad, B Hamid Ansari, C Farooq Abdullah, D M Venkaiah Naidu. तो बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर होगा बी, जो कि है हामिद अंसारी। तो by many a happy accident नामक पुस्तक भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति कौन थे? ये पूर्व उपराष्ट्रपति थे हामिद अंसारी। इनकी आत्मकथा है, इनके बारे में लिखा गया इस पुस्तक में, जो कि 2007 से 2017 तक जो भारत के कौन से वे क्रम के, बारहवें क्रम के उपराष्ट्रपति के रूप में इन्होंने कार्य किया है। तो इम्पोर्टेंट है इनकी बुक्स, इनको भी आप देख लेना।
उसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, जो कि है विभागीय स्थायी समिति का सदस्य कौन नहीं बन सकता? तो कौन नहीं बन सकता है विभागीय स्थायी समिति का सदस्य कौन नहीं बन सकता है? ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो ये previous years का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो ए है बहुमत प्राप्त दल का सदस्य, बी मंत्री, सी नेता प्रतिपक्ष और डी उपरोक्त सभी। तो कौन नहीं बन सकता है? तो इसका आंसर होगा बी, जो कि है मंत्री। देखते हैं कि यदि किसी सदस्य को विभागीय स्थायी समिति में नामित करने के बाद मंत्री नियुक्त किया जाता है तो वह समिति का सदस्य नहीं बन सकता है। तो प्रत्येक स्थायी समिति में 31 सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? 31 सदस्य होते हैं। उसमें 21 लोकसभा से और 10 राज्यसभा से होते हैं। लोकसभा में सदस्यों को कौन नियुक्त करता है या कौन नामित करता है? ये अध्यक्ष करता है। और राज्यसभा में सदस्यों को राज्यसभा के सभापति द्वारा नामित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसने वर्णा परिचय नामक पुस्तक लिखी? पुस्तकों से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हम भी पुस्तकों से जितने ज्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं उतने क्वेश्चन हमने लिए हैं। तो इसमें ए है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, तो वर्णा परिचय नामक पुस्तक किसने लिखी है? ए विद्याचंद्र सागर ने या बी राजा राम मोहन ने, राजा राम मोहन राय ने, बी देवेंद्रनाथ टैगोर और डी रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसका आंसर क्या होगा? पांचवे का आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, वायु द्वारा परागण हेतु प्रयुक्त शब्द क्या है? तो जो वायु द्वारा जो परागण होता है तो उसके लिए जो प्रयुक्त शब्द है उसको क्या कहते हैं हम? उसको कहते हैं एनिमोफिली। मतलब एनिमोफिली क्या होता है? नेक्स्ट, एनिमोफिली क्या होता है? वह प्रक्रिया है जब पराग को एक पौधे से दूसरे पौधे में वायु द्वारा ले जाया जाता है। मतलब कि पराग को एक पौधे से दूसरे पौधे में वायु द्वारा जो स्थानांतरण होता है उसको क्या कहते हैं? एनिमोफिली कहते हैं। तो मतलब पौधों में पराग कैसे होता है? वायु द्वारा होता है और इसको क्या कहते हैं? एनिमोफिली कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सातवां है, कौन सी नदी सबसे अधिक देशों से होकर गुजरती है? तो कौन सी नदी गुजरती है? ए नील नदी, बी वोल्गा नदी, सी डैन्यूब नदी और सी डैन्यूब नदी और डी अमेजन नदी। तो कौन सी नदी है जो सबसे अधिक दे, देशों से होकर गुजरती है? ए नील, बी वोल्गो, सी डैन्यूब और डी अमेजन। तो कौन सी नदी है जो सबसे अधिक देशों से होकर गुजरती है? बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा डैन्यूब नदी है जो सबसे अधिक देशों से होकर गुजरती है। तो ये कौन कौन से देशों से गुजरती है? ये Germany, Australia, Hungary, Romania, Bulgaria, Croatia, Serbia, Slovakia से होकर गुजरती है।
ये वोल्गा नदी के बाद ये यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, मतलब कि ये यूरोप की नदी है। कौन सी? डैन्यूब नदी। पहली कौन सी है? वोल्गा नदी है। और दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये है नील नदी है, जो कि दुनिया की सबसे लंबी नदी है, लेकिन सबसे ज्यादा देशों से होकर गुजरने वाली नदी कौन सी है? ये अपनी है डैन्यूब नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है एट नंबर, जो कि पुस्तक से रिलेटेड है, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? तो किसने लिखी है अनहैप्पी इंडिया पुस्तक? A S N Banerjee, B V D Savarkar, C Lala Lajpat Rai, D Debendranath Tagore. तो किसने लिखी है अनहैप्पी इंडिया पुस्तक, किन्होंने लिखी है? तो इसका आंसर क्या होगा? डी का, डी का आंसर होगा लाला लाजपत राय। तो इन्होंने लिखी है ये पुस्तक, कौन सी? अनहैप्पी इंडिया, लाला लाजपत राय ने लिखी है। तो इन्हें पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है और इन्होंने लाहौर में 1921 में servant of the people's society की स्थापना की थी। किन्होंने की थी? क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार। लाहौर में कब की थी? 1921 में। क्या? Servant of the people's society की स्थापना इन्होंने की थी। किन्होंने? लाला लाजपत राय ने। और इनकी पुस्तक कौन सी है? अनहैप्पी इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो कितनी हो सकती है? ए ऑप्शन है 11, बी है 22, सी है 33 और डी है 44। तो कितनी हो सकती है लोक लेखा समिति के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? ये हो सकती है 22। इसका आंसर होगा बी। कितनी हो सकती है? 22 हो सकती है। तो ये संसद के चयनित सदस्यों की एक समिति होती है। क्या होती है? ये संसद के चयनित सदस्यों की एक समिति होती है। और अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा स्पीकर द्वारा की जाती है। इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? जो लोकसभा का स्पीकर होता है उसके द्वारा की जाती है। और सदस्यों के पद का कार्यकाल कितना होता है? एक साल का होता है। तो लोक लेखा समिति के अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? ये हो सकते हैं 22 हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन, इसलिए जितने ज्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं उनको हम जल्दी जल्दी कवर करते हैं। ये एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। जो SSC CHSL का एग्जाम चल रहा है उसमें ये क्वेश्चन आ रहे हैं, इसीलिए ये आपको देख के जाने, अच्छे से याद करके जाने हैं। तो है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस संशोधन ने गोवा को राज्य का दर्जा दिया? तो गोवा को जो राज्य का दर्जा है किस संविधान संशोधन से दिया गया है? ए है बावनवा संविधान संशोधन, छप्पनवा संविधान संशोधन और उनसठवां संविधान संशोधन और अड़तालीसवां संविधान संशोधन। तो जो गोवा को जो राज्य का दर्जा है किस संविधान संशोधन से मिला है, किससे मिला है? इसका आंसर होगा छप्पनवा संविधान संशोधन। इसका आंसर होगा बी। और जो बावनवा संविधान संशोधन क्या है? ये दल बदल से संबंधित है, दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है। कौन सा? बावनवा। और गोवा का राज्य का जो दर्जा है वो छप्पनवें संविधान संशोधन से मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इंद्रावती नदी पर त्रिकूट जलप्रपात निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जो इंद्रावती जो नदी है उस पर जो त्रिकूट जलप्रपात है वो किस राज्य में स्थित है? A Chhattisgarh, B Jharkhand, C Maharashtra और डी उत्तर प्रदेश। तो ग्यारहवें का आंसर क्या होगा? ग्यारहवें का आंसर होगा ए, जो कि है छत्तीसगढ़। कहाँ पर स्थित है ये, किस राज्य में है? ये है छत्तीसगढ़ में है। त्रिकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा और सबसे अधिक जल भराव वाला जलप्रपात है। कैसा है ये? सबसे बड़ा है छत्तीसगढ़ का और सबसे अधिक जल भराव वाला जलप्रपात है। तो इंद्रावती नदी पर जो त्रिकूट जलप्रपात है वो कहाँ है? ये छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, श्री द्वारकाधीश मंदिर को किसके किस नाम के रूप में भी जाना जाता है? इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम क्या है? लक्ष्मी नारायण मंदिर है, बी जगत मंदिर है, श्री वासुदेव मंदिर है या डी देव मंदिर है। जो श्री द्वारकाधीश मंदिर जो है उसका दूसरा नाम क्या है या इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा जगत मंदिर। क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा बी, जो कि है जगत मंदिर, और ये द्वारिका गुजरात में स्थित है और ये भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। कौन सा? द्वारकाधीश मंदिर, जिसका दूसरा नाम जगत मंदिर है, इसको जगत मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। ये भगवान कृष्ण से रिलेटेड है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह नंबर जो है, तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अठारह में हैजे के टीके को विकसित किया? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि किसने कौन सा टीका बनाया। तो हम देखते हैं कि हैजे का टीका जो है वो किन्होंने विकसित किया था। ए है एडवर्ड जेनर, बी है जेमी फेरेम, सी है जोनास साल्क और डी है लियोन कैलमेट। तो इसका आंसर क्या होगा कि हैजे का जो टीका है वो किन्होंने बनाया है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा जेमी फेरन। किन्होंने बनाया है? जेमी फेरन ने बनाया है। तो इन्होंने कब बनाया था ये? अठारह में बनाया था। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि हैजे का टीका किसने विकसित किया या कब विकसित किया। इसके साथ ही और जो चेचक का टीका है वो किन्होंने विकसित किया? तो ये है एडवर्ड जेनर ने। और उसके साथ जोनास एडवर्ड साल्क ने क्या बनाया है? इन्होंने पोलियो के टीके को विकसित किया है। तो याद रखना है कि हैजे का टीका किसने विकसित किया, चेचक का टीका किसने बनाया और पोलियो का टीका किसने बनाया। तो ये सब याद होने चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ये एसएससी पूछती है ऐसे क्वेश्चनों को, इसलिए ये लेके आई हूँ क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौदह नंबर जो है, किस शहर को दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसको कहते हैं? A Trivandrum, B Coimbatore, C Thiruvananthapuram और डी चेन्नई। तो इसका आंसर क्या होगा? दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? किसे कहते हैं? इसका आंसर होगा डी, जो कि है चेन्नई को। चेन्नई क्या है? चेन्नई है तमिलनाडु की राजधानी।
चेन्नई क्या है? तमिलनाडु की राजधानी है और चेन्नई को भारत के डेट्राइट के रूप में भी जाना जाता है। क्या इसका और दूसरा नाम क्या है? भारत के डेट्राइट के रूप में भी इसको जाना जाता है और दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार भी इसको कहा जाता है। किसको? चेन्नई को, जो कि तमिलनाडु की राजधानी है। उसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है पंद्रह नंबर, सतमाला पहाड़ियां निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो ये पहाड़ियां जो है किस राज्य में स्थित है? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? A Gujarat, B Rajasthan, C Maharashtra, D Karnataka. जो सतमाला की पहाड़ियां है वो किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? पंद्रह नंबर का आंसर क्या है? सतमाला की पहाड़ियां कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र। क्या होगा सही आंसर? ये होगा सी, जो कि महाराष्ट्र में है। ये नासिक की महत्वपूर्ण रेंज है और ये नासिक के चारों ओर एक हार की तरह दिखाई देती है। कहाँ की है ये? महाराष्ट्र की है। और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? धोपा जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया था। एसएससी जो सीएचएसएल है, सीजीएल है, जो पहले पेपर हुआ है अभी लास्ट मंथ में, उनमें ये बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ था। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को इसका रासायनिक नाम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक नाम है वो क्या है? A sodium aluminate, B sodium bicarbonate, C calcium sulphate hemihydrate और डी सोडियम एसीटेट। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा सी, जो कि है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। क्या है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। और इसके उपयोग क्या क्या है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया था कि इस प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग बताइए या टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में किसका उपयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत रिपीट हुआ था पिछली बार। तो इसका उपयोग जो है डॉक्टर टूटी हुई हड्डी को सही स्थिति में स्थिर रखने के लिए करते हैं। साथ ही मूर्तियां और खिलौने बनाने में भी इसका उपयोग होता है। किसका? प्लास्टर ऑफ पेरिस का। सांचे और मॉडल बनाने में और चौक बनाने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। इसका रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, दल बदल विरोधी कानून किस सूची से संबंधित है? दल बदल विरोधी जो कानून है वो किस सूची से संबंधित है? सूचियों से संबंधित क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुए हैं। तो दोस्तों इसका वीडियो हमने एक अलग से बना के डाला हुआ है, तो आप इसको देख लीजिए। इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में। तो देखिए, बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। दल बदल विरोधी कानून है किस अनुसूची से संबंधित है? दसवीं अनुसूची, पहली अनुसूची, पांचवी अनुसूची या तीसरी अनुसूची। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जो कि है दसवीं अनुसूची।
दल बदल के आधार पर संसद और राज्य विधायिका के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित प्रावधानों से संबंधित है कौन सी है? दसवीं अनुसूची। और ये कौन से संविधान संशोधन से जोड़ा गया है? ये है बावनवें संविधान संशोधन से इसको जोड़ा गया है दल बदल विरोधी कानून को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अठारह नंबर, जबलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आ, किनारे बसे हुए जो नदियों के किनारे बसे हुए शहरों से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछते हैं। तो जो क्वेश्चन पूछा गया है वो जबलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो बताइए, A Narmada, B Ganga, C Godavari और डी माही। तो जबलपुर शहर है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर जो है जबलपुर शहर है वो किस नदी के किनारे है? तो ये है नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। नर्मदा नदी के किनारे और कौन कौन से शहर बसे हुए हैं? इंपॉर्टेंट है जबलपुर और भरूच जो कि गुजरात में है। उसके बाद में गंगा नदी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे रिलेटेड क्वेश्चन हर बार पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा, तो इसको आप रट लीजिए। गंगा नदी के किनारे बसे हुए शहर कौन कौन से हैं? पटना है, वाराणसी है, हरिद्वार है, कानपुर है, भागलपुर है, प्रयागराज है, फरक्का है, कन्नौज है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। पटना, वाराणसी, हरिद्वार बहुत बार पूछा गया है कि गंगा के किनारे बसे शहर कौन कौन से हैं, रट लेना इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नीति आयोग वेरी इंपॉर्टेंट, नीति आयोग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये अभी पूछा गया है, CHSL का भी जो एग्जाम चल रहा है उसमें ये आया है, 9-10 तारीख के शिफ्टों में ये पूछा गया है नीति आयोग से क्वेश्चन। तो हम इसको डिटेल में देखते हैं। नीति आयोग की शुरुआत कब हुई थी? तो नीति आयोग की शुरुआत कब हुई थी? ए 1 जनवरी 2015 को इसका गठन हुआ था, या 5 जनवरी 2015 को, या 15 जनवरी 2015 को, या 26 जनवरी 2015 को। क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है, ऑप्शन ऐसे ही दिए जाते हैं नजदीक में ताकि कंफ्यूज हो आप लोग। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जो कि है 1 जनवरी 2015। तो देखते हैं नीति की फुल फॉर्म क्या होता है। ये होता है national institute for transforming India. ये भी पूछा जाता है कि नीति की फुल फॉर्म क्या होती है, तो ये होती है national institute institution for transforming India. क्या है? National institution for transforming India, ये नीति की फुल फॉर्म है। इसका गठन कब किया था? 1 जनवरी 2015 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के माध्यम से किया गया था। और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। तो वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी जी है। और इसके सीईओ कौन है जो अभी चेंज हुए हैं? श्री बी वी आर सुब्रमण्यम इसके सीईओ है। इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनेगा क्योंकि ये अभी अभी चेंज हुए हैं। अध्यक्ष है भारत के प्रधानमंत्री जो कि है नरेंद्र मोदी। और मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ था। नीति की फुल फॉर्म है national institution for transforming India. Important question है, ये सारे क्वेश्चन एक एक शिफ्ट में जरूर आएंगे आपके लिए। तो हम देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर 20।
प्रसिद्ध उपन्यास दुर्ग चांदनी किसने लिखा था? तो किसने लिखा था दुर्ग चांदनी? इंपॉर्टेंट है। बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी और राजा राममोहन राय। तो ये किनके द्वारा लिखा गया था दुर्ग चांदनी? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बंकिम चंद्र चटर्जी। किन्होंने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। अब देखते हैं रविंद्रनाथ टैगोर की अन्य रचनाएं देखते हैं कि भारत का राष्ट्रगान इन्होंने लिखा था जो कि जनगणमन है, और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला भी इन्होंने लिखा था। किन्होंने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने जनगणमन भारत का, और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला इन्होंने ही लिखा था। और बंकिम चंद्र चटर्जी की अन्य रचनाएं क्या है? शकुंतला है, देवी चौधुरानी है और आनंद मठ है और वंदे मातरम वेरी इंपॉर्टेंट है। आनंद मठ और वंदे मातरम और शकुंतला बंकिम चंद्र चटर्जी की जो रचनाएं हैं इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं 21 नंबर, चिल्का झील किस राज्य में है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये अभी जो क्वेश्चन सेट मैंने करवाया था पहले, CHSL का पेपर स्टार्ट हुआ था उससे पहले ही करवाया था, इंपॉर्टेंट है और ये आगे भी आ सकता है, तो इससे रिलेटेड हम देखते हैं। चिल्का झील किस राज्य में है? A Odisha, B Maharashtra, C Karnataka, D Gujarat. तो इसका आंसर क्या होगा? ये सबको याद हो जाना चाहिए, ये हर बार पूछता ही है, मतलब ये एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन हो गया है कि चिल्का झील है वो किस राज्य में स्थित है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जो कि है ओडिशा में। चिल्का झील जो है एशिया की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरे सबसे बड़ी लवणीय झील है, जिसको लैंग्यून झील भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट है कि लेग्यून झील का उदाहरण है वो क्या है? यह है चिल्का झील है। ये भारत के पूर्वी तट पर ओडिशा राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है? ये पूर्वी तट पर स्थित है, जो कि बंगाल की खाड़ी से रेत की एक छोटी सी पट्टी से अलग होती है। ये बंगाल की खाड़ी से छोटी सी रेत की पट्टी से अलग होती है और ये पूर्वी तट पर स्थित है। ये एशिया की सबसे बड़ी है और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी लवणीय झील है। लैंग्यून झील का उदाहरण है ये कौन सी? चिल्का झील, जो कि है उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बाईसवां, मोती मस्जिद किस शासक ने बनाया था? इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी हमने करवाया था, ये क्वेश्चन भी आया है देखो। तो इसका क्या होगा? A Shahjahan, B Akbar, C Akbar, C Babur और डी औरंगजेब। तो क्या होगा इसका आंसर बताइए? A Shahjahan, B Akbar, C Babur और डी औरंगजेब। तो किन्होंने बनाया था मोती मस्जिद को? किन्होंने बनाया था मोती मस्जिद को? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा शाहजहां। मोती मस्जिद जो है वो आगरे के किले में स्थित है। कहाँ स्थित है मोती मस्जिद? ये है आगरे के किले में स्थित है। और शाहजहां ने और क्या क्या बनाया था? जामा मस्जिद और दिल्ली का लाल किला किन्होंने बनाया था? शाहजहां ने बनवाया था। और अकबर के द्वारा जितने भी वास्तुकला के जो बनाया इन्होंने, अकबर ने क्या क्या बनाया है वो इम्पोर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। तो हम देखते हैं हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया है, अकबर के द्वारा। आगरा का लाल किला, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है, दिल्ली का लाल किला है वो बनाया है शाहजहां ने, और आगरा का जो किला है वो बनाया है अकबर ने। जहांगीरी महल इंपॉर्टेंट है, अकबर ने बनाया है। फतेहपुर सिकरी अकबर की है, जोधाबाई महल, पंच महल, बीरबल का महल और खास महल, ये सब है जो कि अकबर ने बनवाए हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं तेईसवां क्वेश्चन, 1290 से 1320 किस वंश का शासन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हर बार पूछते ही है, मतलब कि कौन सा वंश जो कि पहले आया था, बाद में आया था, इनका इन्होंने कब से कब तक इन्होंने शासन किया था, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो 1290 से 1320 तक किस वंश ने शासन किया था? तो इसका आंसर क्या होगा तेईसवें का? तेईसवें का आंसर होगा खिलजी वंश। इन्होंने 1290 से 1320 तक जो है भारत पे शासन किया था, दिल्ली पे। तो पहला है, ये भी पूछा जाता है कि पहला वंश कौन सा था जो दिल्ली की सल्तनत पे जिन्होंने शासन किया था, जो सबसे पहले आया था। तो सबसे पहला गुलाब वंश था, कब से कब तक? 1206 से 1290 तक इन्होंने शासन किया। उसके बाद में खिलजी वंश था जो कि 1290 से 1320 तक, ये क्वेश्चन भी हमने करवाया था, जो पेपर सेट दिया था अभी पाँच छः दिन पहले, उसमें भी हमने ये बताया था कि सबसे पहले कौन सा शासक वंश आया था, तो ये खिलजी वंश 1290 से 1320। उसके बाद में तुगलक वंश कब से कब तक? 1320 से 1413 तक। सैयद वंश है वो 1414 से चौदह सौ इक्यावन तक। उसके बाद में जो लोधी वंश है सबसे लास्ट वंश है, चौदह सौ इक्यावन से 1526 तक इन्होंने शासन किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख के याद कीजिए तभी याद होगा। इनका क्रम याद रखना है सबका, इनका ईयर भी याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद होना चाहिए इसका आंसर। तो ए है सारनाथ, बी है पाटलिपुत्र, सी है कुशीनगर और डी है वाराणसी। तो जो गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जो कि है सारनाथ। तो गौतम बुद्ध ने जो सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था, तो जो कहाँ है, गौतम बुद्ध ने बिहार के बोध गया गांव में एक पीपल के पेड़ के नीचे बोधि ज्ञान प्राप्त किया था। कहाँ किया था? पीपल के पेड़ के नीचे। कहाँ? बिहार के बोध गया गांव में। पहला उपदेश इन्होंने यूपी के बनारस शहर के पास सारनाथ गांव में दिया था। कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, प्रस्तावना किस देश के संविधान से लिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछे जाते हैं भारतीय संविधान के स्रोत, ये भी वीडियो बना के हमने डाला हुआ है, तो ये इसका लिंक भी हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो देख लेना कि कौन सा स्रोत है, कौन से देश से लिया गया है। तो जो प्रस्तावना है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? A America, B Canada, C Australia, D Japan. तो कहाँ से लिया गया है? इसका आंसर याद होना चाहिए। इसका आंसर है ए अमेरिका के संविधान से प्रस्तावना ली गई है। जो प्रस्तावना की प्रेरणा है वो अमेरिका के संविधान से ली गई है। और ये जो प्रस्तावना की भाषा है, ये दो अलग अलग क्वेश्चन क्वेश्चन है। प्रस्तावना की प्रेरणा अमेरिका से ली है और प्रस्तावना की भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। अलग अलग है, कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद में हमने अमेरिका से क्या क्या और लिया है, वो है मौलिक अधिकार लिए है, न्यायिक पुनरावलोकन लिया है, संविधान की सर्वोच्चता ली है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली है, उपराष्ट्रपति लिया है, महाभियोग लिया है, वित्तीय आपातकाल लिया है। सब याद होना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे प्रमुख स्रोत जो कौन कौन से देश से क्या क्या लिया है सब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 26 नंबर इंपॉर्टेंट है, लिंगराज मंदिर किस राज्य में स्थित है? मंदिरों से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जो क्वेश्चन है, लिंगराज मंदिर किस राज्य में स्थित है? A Madhya Pradesh, B Orissa, C Tamil Nadu और डी गुजरात। तो जो लिंगराज मंदिर है वो किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बी, जो कि है उड़ीसा में। लिंगराज मंदिर कहाँ है? ये है उड़ीसा में है। तो ये किसको समर्पित है? ये भगवान शिव को समर्पित है। ये लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। ये भी पूछा जाता है कि ये किस कौन से पत्थर से निर्मित है, तो ये लाल बलुआ पत्थर से, और ये कलिंग शैली में बना हुआ है। इंपॉर्टेंट है, जो लिंगराज मंदिर है वो किस शैली में बना हुआ है? कलिंग शैली में बना हुआ है। इसके बाद में देखते हैं कि मध्य प्रदेश में कौन कौन से मंदिर है। इंपॉर्टेंट है, मंदिरों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा मंदिर किस राज्य में है या किस भगवान से रिलेटेड है। तो मध्य प्रदेश में कौन सा है? महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर है, ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर जो है ये मध्य प्रदेश के, उसके बाद में उड़ीसा के इम्पोर्टेंट ब्रह्मेश्वर और जगन्नाथ मंदिर इम्पोर्टेंट है, लिंगराज मंदिर, कोणार्क सूर्य मंदिर वेरी इंपॉर्टेंट, उड़ीसा के इम्पोर्टेंट मंदिर है, कोणार्क सूर्य मंदिर भी इम्पोर्टेंट है, जगन्नाथ मंदिर भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद में है तमिलनाडु के मंदिर, तो ये है बृहदीश्वर मंदिर, श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर और मीनाक्षी अम्मन मंदिर। मीनाक्षी मंदिर इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हड़प नीति इंपॉर्टेंट है, ये भी हमने बताया था वीडियो में।
जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वो मैं बता रही हूँ कि हमारे वीडियो से कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं। तो ये क्वेश्चन भी आया है उसमें से हड़प नीति, पाँच से छह क्वेश्चन आए हैं एक ही वीडियो से दो दिन के पेपर में। तो देखिए हड़प नीति किसने दी थी, तो ये किसने अपनाई थी हड़प की नीति? ए लॉर्ड डलहौजी ने, बी लॉर्ड क्लाइव ने, सी वॉरेन हेस्टिंग ने, डी लॉर्ड कॉर्नवॉलिस ने। तो जो है हड़प की नीति किसने अपनाई थी, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ए है वो लॉर्ड डलहौजी ने हड़प की नीति बनाई थी। तो लॉर्ड डलहौजी ने 1848 से 1856 तक भारत के गवर्नर जनरल थे। कब से कब तक थे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इनका ईयर भी पूछे जाते हैं कि ये कब से कब तक गवर्नर जनरल थे, तो 1848 से 1856 तक थे। लॉर्ड क्लाइव ये बंगाल के सरकार की आ, सरकार की दोहरी प्रणाली किन्होंने किन के दिमाग की उपज है? ये लॉर्ड क्लाइव के दिमाग की उपज है। कौन सी? सरकार की दोहरी प्रणाली। लॉर्ड क्लाइव का 1765 में बंगाल के गवर्नर जनरल, पहले गवर्नर जनरल थे। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड क्लाइव थे। उसके बाद में वॉरेन हेस्टिंग ने दोहरी प्रणाली को समाप्त किया था। किन्होंने? वॉरेन हेस्टिंग ने जो सरकार की दोहरी प्रणाली है उसको समाप्त किया था और इन्होंने इसकी शुरुआत की थी लॉर्ड क्लाइव ने। और लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था? स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है? इंपॉर्टेंट है, पंचवर्षीय योजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ये भी क्वेश्चन आया है अभी एग्जाम में, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए करा रही हूँ और आगे भी इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसको, इस टॉपिक को भी आप अच्छे से देख लेना, ये भी हमने करवा रखा है तो एक बार इसको जरूर देख लेना, कोई भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं है टॉपिक में। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी? तो कौन सी थी? पहली थी, तीसरी थी, पांचवी थी या दूसरी थी? तो कौन सी थी पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित कौन सी थी? तो इसका आंसर होगा जो है दूसरी पंचवर्षीय योजना, मतलब डी है वो है दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और इसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, इनका ईयर भी पूछा जाता है। तो इसका उद्देश्य क्या था? औद्योगिक विकास। पहली पंचवर्षीय योजना है वो किस पर आधारित थी? हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। और इसका उद्देश्य क्या था? कृषि विकास था, पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में तीसरी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? आत्मनिर्भरता और कृषि एवं उद्योग, ये इसका उद्देश्य था। तो इंपॉर्टेंट है, पंचवर्षीय योजनाएं भी आपको अच्छे से देख के जानी है, कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है, ईयर से आ सकता है, मॉडल से आ सकता है, इनका उद्देश्य आ सकता है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। तो A Uttarakhand, B Gujarat, C Rajasthan और डी मध्य प्रदेश। तो कहाँ है जिम जो जिम कार्बेट है राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए जो कि है उत्तराखंड में।
जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है वो उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है, जो कि सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1936 में हुई थी। उसके साथ ही गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ये गुजरात में, और इसमें आ, क्या पाया जाता है? एशियाई शेर के लिए ये फेमस है। कौन सा? गिर राष्ट्रीय उद्यान, जो कि गुजरात में है, और यहाँ पर एशियाई शेर पाए जाते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि एशियाई शेर किस राष्ट्रीय उद्यान में है, तो यह है गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि गुजरात का। ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। उसके बाद में है सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर मिलते हैं। उसके बाद में सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ का है? राजस्थान का है, रॉयल बंगाल टाइगर है। उसके बाद में है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो कि मध्य प्रदेश में है, बाघ बाघ मिलते हैं यहाँ पे या बाघ पाए जाते हैं। उसके बाद में है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ का है? ये राजस्थान का है। तो इम्पोर्टेंट है, राष्ट्रीय उद्यान भी आपको एक बार देख लेने हैं सारे राज्यों में कौन कौन से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? शास्त्रीय नृत्य जितने भी है सब याद करके जाने हैं। तो देखते हैं कि मोहिनीअट्टम जो है किस राज्य का है? A Kerala, B Andhra Pradesh, C Orissa और डी असम। तो ये है मोहिनीअट्टम जो है किस राज्य का है? इसका आंसर होगा ए, जो कि है केरल का है मोहिनीअट्टम राज्य। उसके अलावा जो भी हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं उनको देखते हैं एक बार। मोहिनीअट्टम केरल का है, भरतनाट्यम इंपॉर्टेंट है, ये तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। उसके बाद में कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। इनसे क्वेश्चन बनेंगे आगे की शिफ्टों में, इसलिए सबको याद करना है, लिख लिख के याद करो। चाहे कथकली है वो है केरल का है, ओडिसी है उड़ीसा का है, मणिपुरी है मणिपुर का, कथक है उत्तर प्रदेश का और सत्रिया है असम का। तो इन सबको याद करने हैं, ये हमारे क्वेश्चन थे, आपको सब ये सब याद करने हैं और इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है सब याद करने हैं। तो थैंक यू दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट करके बताएं और आगे भी हमारे साथ जुड़े रहिए, ऐसे ही क्वेश्चन हम लाते रहेंगे जो भी इम्पोर्टेंट है। Thank you.